नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। दोस्तों, कभी आपने सोचा है कागज और लौंग की मदद से करें प्रचंड vashikaran? जी हाँ, आज मैं आपके लिए लाई हूँ कागज और लौंग के माध्यम से प्रचंड vashikaran. इतना प्रचंड कि इसे एक बार करने के बाद दोबारा आपको किसी vashikaran की आवश्यकता ही नहीं होगी। आपके वो अपने जो आपसे रूठ गए हैं, आपका परिवार जो अलग होने की कगार पर आ गया है, वो परिवार अब एकत्रित हो जाएगा, वो परिवार फिर से सिमट जाएगा। लेकिन ये तभी होगा जब आप ये vashikaran करेंगी। दोस्तों, कई बार हमारे आपसी रिश्ते इतने बिगड़ जाते हैं कि वो टूटने लगते हैं। तो ऐसे समय हमें एक ऐसे सहारे की आवश्यकता होती है, एक ऐसे सुझाव की, एक ऐसे उपाय की आवश्यकता होती है जो हमारा घर बचा दे, हमारे अपने हमारे पास लौटा दे। तो आज ऐसा ही एक उपाय मैं आपके लिए लाई हूँ, तो इसलिए ध्यान से सुनिएगा इस उपाय को, इस विधि को, एक प्रचंड मंत्र को। तो आइए समय बर्बाद ना करते हुए मैं आपको बताती हूँ कि हमें सामग्री क्या-क्या चाहिए। हमें सिर्फ एक कागज, एक पेन और ये दो लौंगों की आवश्यकता होगी इस विधि को करने में। सोचिए सिर्फ इतनी सी सामग्री से कैसे कोई वश में होगा। तो आइए आज मैं बताती हूँ कि कैसे होगा। आपको कागज पर उस व्यक्ति का नाम लिखना है जिसे आप वश में करना चाहते हैं। मान लीजिए उसका नाम मोहन है, तो इस तरह आपको इस कागज पर उस व्यक्ति का नाम लिखना है। कागज पर आप उस व्यक्ति का नाम लिखिए और उस व्यक्ति का ध्यान कीजिए जिसे वश में करना चाहते हैं। और दो लौंग लीजिए, कागज में इस नाम के ऊपर दो लौंग रख के इस कागज को इस तरह मोड़ लीजिए, इस तरह कि लौंग बाहर ना निकले। फिर इसे हाथ में ले और आपको इक्यावन बार एक मंत्र का जाप करना है। तो आइए मैं बताती हूँ क्या है वो प्रचंड मंत्र। और वो मंत्र है ओम नमो कामाख्या देवे मम वश्यम करु करु स्वाहा। ओम नमो कामाख्या देवे मम वश्यम करु करु स्वाहा। इस मंत्र का आपको इक्यावन बार जाप करना है और उसके बाद इस कागज को अपनी जेब में रखिए। जी हाँ, इस कागज को अपनी जेब में रखिए और उसके घर के बाहर एक चक्कर लगाइए। आपको उससे बात नहीं करनी, उससे मिलना तक नहीं है, सिर्फ और सिर्फ उसके घर के बाहर एक चक्कर लगा के आना है। उसके बाद जब आप लौटेंगे तो इस कागज को आपको जला देना है और कुछ समय बाद आप देखेंगे कि आपका vashikaran किस तरह असर कर गया, किस तरह ये vashikaran ने अपना असर दिखाया है और वो व्यक्ति पूरी तरह आपका हो गया। वो व्यक्ति सिर्फ और सिर्फ आपका ही होकर रह जाएगा, सिर्फ आपके आसपास रहना चाहेगा, सिर्फ आपसे बात करना चाहेगा। आपके परिवार के कलह सुधर जाएंगे, आपके परिवार की दशा सुधर जाएगी। जो एक दूसरे को देखकर राजी ना थे वो एक दूसरे के बिना जीना भी गवारा ना समझेंगे। ऐसा ही होगा, इस विधि का सही प्रयोग कीजिएगा। तो दोस्तों, आप गुरुजी को कॉल करें, उनसे अपने सवाल पूछें, जवाब लें और अपनी समस्या बताकर समाधान लें और अपने आप को खुशहाल बनाएं। तो दीजिए इजाजत, जय माता दी।